हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Market Gyan में। आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं JFSL यानी कि जियो फाइनेंशियल सर्विसेज लिमिटेड के बारे में। यहाँ पर अब देखो, जियो का जो स्टॉक है वो कल के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है अगर आपके पोर्टफोलियो में स्टॉक्स हैं तो, क्योंकि जिस अकॉर्डिंग अभी तक चीज़ें आई हैं या फिर जिस अकॉर्डिंग हिंडनबर्ग्स की भी रिपोर्ट आई है जो ऑलरेडी मार्केट में फ्लोट हो चुकी है, और ये भी आप देख पा रहे होगे कि ये एक साजिश की तरह ही करा गया है, क्योंकि संडे को ये मार्केट में फ्लोट कर दी गई है और कल जब मार्केट ओपन होगा तो इसका इम्पैक्ट कैसा पड़ेगा वो भी हम इसी वीडियो में जानेंगे। लास्ट के दो मिनट में बात करेंगे दो ऐसे स्टॉक के बारे में जो कि आपको कॉल प्रोडक्शन दिखाने वाले हैं। सबसे पहले आप यहाँ पर जैसे जियो की जो क्लोजिंग है वो देख पा रहे होगे, थोड़ी सी नेगेटिव पॉइंट के साथ ही आपको देखने को मिली थी। 325 पर शेयर की क्लोजिंग आपको देखने को मिली थी और 0.20% का नेगेटिव मूवमेंट आपको शेयर में देखने को मिला। इसी बीच अगर हम पिछले पाँच दिनों के बारे में बात करते हैं तो देखो तीन परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न्स आपको यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। पिछले एक महीने में साढ़े छः परसेंट के नेगेटिव रिटर्न्स हैं, पिछले छः महीने में बीस परसेंट का अपसाइड है, तो वहीं वाई टी डी चालीस परसेंट के रिटर्न्स हैं और एक साल में आपको तीस परसेंट के रिटर्न्स जो है वो नज़र आ रहे हैं। देखो जियो के अकॉर्डिंग ये रिटर्न प्रोफाइल उतनी ज़्यादा इंप्रेसिव नहीं है जितनी होनी चाहिए थी। जब जियो मार्केट में आया था तब चांसेस बन रहे थे कि इसमें बेहतरीन रिटर्न्स बनेंगे, लेकिन ऐसा अभी तक हो नहीं पाया। एक न्यूज़ मैं आपके सामने लेकर आया हूं जिसमें आप देख पा रहे होंगे कि कुछ बड़ी अपडेट आई है। Mukesh Ambani Jio financial services to offer additional perks in broking business, यानी कि यहाँ पर आप देख पा रहे होगे कि मुकेश अंबानी जियो फाइनेंशियल्स के थ्रू स्टॉक ब्रोकिंग मार्केट में एंटर करने जा रहे हैं और इन्होंने ब्लैक रॉक के साथ पार्टनरशिप करी है फिफ्टी रेशियो फिफ्टी के साथ। और यहाँ पर आप देख पा रहे होगे जियो की जो ऑफरिंग्स होगी उसमें बहुत सारे इन्वेस्टमेंट प्रोडक्ट्स रहेंगे, सेविंग अकाउंट के साथ साथ यहाँ पर और भी चीज़ें रहेंगी और सेविंग अकाउंट जो है वो कॉम्पिटिटिव रेट पर देखने को मिलने वाले हैं। आ, यहाँ पर अगर आप देख पा रहे होगे कि कंपनी ने अपनी जो प्लान है वो 15 अप्रैल को ही रिवील करा था। इससे पहले अगर आप देखते हो तो यहाँ पर एन वी एफ सी जो जियो फाइनेंशियल है वो लिस्ट हुई थी। इन्होंने ये भी बोला था कि हम पार्टनरशिप कर रहे हैं ब्लैक रॉक और ब्लैक रॉक एडवाइजर्स के साथ, इनमें फिफ्टी फिफ्टी का जॉइंट वेंचर जो है वो रहने वाला है। इवन अगर आप यहाँ पर देख पा रहे होगे कि जो पार्टनरशिप है वो 26 जुलाई को ही अनाउंस कर दी गई थी। उसके बाद अगर आप देखते हो तो कंपनी की जो इन्वेस्टमेंट सर्विसेज है उसमें सेविंग एंड डिपॉजिट अकाउंट्स भी रहने वाली है, जो कि लिंक होगी पेटीएम बैंक लिमिटेड के साथ, Jio sorry Jio payment bank limited के साथ, ठीक है। तो जे पी बी एल यानी कि जियो पेमेंट बैंक लिमिटेड के साथ, जिसमें आपको कॉम्पिटिटिव इंटरेस्ट रेट भी मिलेगा।
फिर अगर आप देखोगे तो जियो ब्लैक रॉक जो है इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी भी प्रोवाइड कराएंगे और एक सिक्योर फाउंडेशन प्रोवाइड कराएंगे फाइनेंशियल ग्रोथ के लिए। ठीक है, तो ये आपके सामने एक न्यूज़ निकल कर आ रही है जिसमें आपको बहुत सारी चीज़ें आने वाले टाइम में जियो के अंडर देखने को मिलेंगी। अब बात करें कि आखिर जियो के टारगेट क्या कुछ रह सकते हैं, तो ये सारी चीज़ें हम लोग ऑलरेडी देख चुके हैं। जियो फाइनेंशियल्स के शेयर अगर आप देखो तो छप्पन परसेंट तक बढ़ चुके हैं। ऑलरेडी जिस अकॉर्डिंग चीज़ें जा रही हैं वो इम्प्रेसिव नज़र आ रही हैं। जे एफ एस एल ने अगर आप देखते हो तो सेगमेंट के कई नए उत्पाद भी लॉन्च करे, जैसे कि वेंडर फाइनेंसिंग, म्यूचुअल फंड्स के बदले लोन और डिवाइस फाइनेंसिंग समाधान, ये सारी चीज़ें ऑलरेडी यहाँ पर प्रोवाइड कर दी हैं। मैंने जैसे कि आपके सामने ये न्यूज़ रखी ब्लैक रॉक के साथ, तो ये वेल्थ मैनेजमेंट भी एंटर करने वाले हैं, ब्रोकिंग बिजनेस में भी एंटर करने वाले हैं। और यहाँ से अगर आप देखते हो तो जब जियो मार्केट में आते हैं तो कुछ ना कुछ ऐसी स्ट्रेटजी के साथ आते हैं कि जो कॉम्पिटिटर्स हैं वो, वो सोच ही नहीं पाते। तो अब ये भी इम्प्रेसिव रहेगा देखना कि ये वेल्थ बिजनेस में कैसे अपने आप को, आ, आगे लेके जाने वाले हैं। अब सबसे पहले बात करेंगे मोतीलाल ओसवाल की तरफ से। तो मोतीलाल ओसवाल ने इस पर न्यूट्रल रेटिंग दी है। न्यूट्रल रेटिंग के साथ ढाई सौ रुपये से दो सौ पचहत्तर रुपये के जो टारगेट प्राइस है वो दिए हैं, यानी कि काफ़ी कम जो है वो नज़र आ रहे हैं। वहीं आईसीआईसीआई डायरेक्ट की तरफ से होल्ड की रेटिंग है। होल्ड की रेटिंग के साथ 270 से 280 रुपये के टारगेट नज़र आ रहे हैं, यानी कि इन्होंने जो बोले हैं वो आपको यहाँ पर काफ़ी कम टारगेट नज़र आ रहे हैं। फिर बात आती है H D F C securities की। इन्होंने एक्यूमुलेट यानी कि हर गिरावट पे आप स्टॉक में बाइंग कर सकते हो, तीन सौ रुपये से तीन सौ बीस रुपये के टारगेट दिए हैं। फिर प्रभुदास लीलाधर की बात करें, इन्होंने बाइंग की रेटिंग दी है तीन सौ पच्चीस रुपये से तीन सौ पचास यानी कि साढ़े तीन सौ रुपये के टारगेट इन्होंने दे दिए हैं। कंपनी की कुछ की हाइलाइट्स अगर आप यहाँ पर देखोगे तो आपको सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आएंगी, जैसे कि इनकी टोटल इनकम है 1855 करोड़ के आसपास, प्रॉफिट 1605 करोड़ के आसपास, अर्निंग पर शेयर 2.53 है, नेटवर्थ आप देख पा रहे हो काफ़ी बड़ी नेटवर्थ नज़र आती है, total employees total retail business आपको यहाँ पर नज़र आ रहा है। अब यहाँ पर एक चीज़ जो है वो ये चीज़ है कि ऑलरेडी मार्केट में एक रिपोर्ट आ चुकी है, आप सभी को पता है, हिंडनबर्ग की रिपोर्ट है। और इससे पहले भी अगर आप देखते हो तो अदानी ग्रुप को टारगेट किया गया था और अदानी ग्रुप को टारगेट करने के बाद उस ग्रुप की हालत काफ़ी ज़्यादा ख़राब हुई थी इनिशियल डेज़ में, लेकिन फिर उसके बाद काफ़ी बड़ी रिकवरी और उसके बाद कोई भी दिक्कत नज़र नहीं आई। जिन भी लोगों ने पैनिक करके लॉस में बिकवाली करी वो तो यहाँ पर अच्छे खासे लॉस में निकले हैं, लेकिन किसी ने अपॉर्चुनिटी का फ़ायदा उठाया था, जैसे कि राजीव जैन, उन्होंने बेहतरीन प्रॉफिट कमाया था उस पीरियड में। तो दोनों ही तरीके से सोचा जा सकता है। अब आप किस तरीके से सोचते हो वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। आप ऐसे मौके को अपॉर्चुनिटी लेते हो या फिर आप पैनिक करके लॉस में निकलते हो, ये टोटली आपके ऊपर डिपेंड करेगा।
लेकिन इस बारी जो टारगेट है वो अदानी के साथ साथ सेबी है। अब सेबी ने भी ऑलरेडी यहाँ पर बयान दे दिया है, सारी जो चार्जेस है उसको फर्जी बताया है और इस पर यह भी बोला गया है कि अब बहुत जल्दी हिंडनबर्ग्स पे भी इन्वेस्टिगेशन करी जाएगी। अब यहाँ से ये देखना होगा कि इस चीज़ का इम्पैक्ट जो है वो कल के दिन कैसा पड़ेगा, लेकिन जियो जैसे कि एक बड़े ग्रुप से बिलोंग करता है तो डेफिनेटली इस पर भी इम्पैक्ट जो है वो कल के दिन पड़ सकता है। तो ये सारी चीज़ें जो है मैंने आपके सामने रख दी है। अब बात करते हैं ऐसे स्टॉक के बारे में जो कि आपको एक साथ दो कॉर्पोरेट एक्शन दिखाने वाला है। राइट्स या रेट्स, आप जैसे भी इसको प्रोनाउंस करना चाहो। बोनस दिया है सबसे पहले तो वन रेशियो वन का, डिविडेंड दिया है ढाई रुपये पर शेयर का, two point five rupees पर शेयर का, यानी कि एक साथ आपको यहाँ पर दो कॉर्पोरेट एक्शन देखने को मिल रहे हैं। इनकी हाल ही में बोर्ड ऑफ मीटिंग थी जिसमें इस चीज़ का अप्रूवल जो है वो दे दिया गया है कि हर एक शेयर होल्डर को एक के बदले एक और शेयर मिल जाएगा। इसमें अगर आप देखते हो तो जो ओवरऑल फेस वैल्यू है वो कम नहीं होती है, लेकिन हाँ शेयर का प्राइस ज़रूर कम हो जाता है। अब इसकी एक्स डेट क्या है तो वो भी मैं आपको बता देता हूँ। उससे पहले कंपनी ने ढाई रुपये पर शेयर का हर एक मतलब शेयर पर आपको डिविडेंड भी दिया है, यानी कि बहुत ही ज़्यादा अच्छी चीज़ निकल कर आ रही है। साथ के साथ आठ अगस्त इसकी रिकॉर्ड डेट है। इससे पहले पहले पोजीशन बना ली तो आप इस पर्टिकुलर कॉर्पोरेट एक्शन का फ़ायदा उठा पाओगे, अदरवाइज़ आप इसके लिए एलिजिबल नहीं होगे। फिलहाल वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा।